2013 में रिलीज़ हुई फिल्म Yeh Jawaani Hai Deewani एक BLOCKBUSTER फिल्म थी। फिल्म में रणबीर कपूर और दीपिका पादुकोण की केमिस्ट्री को बहुत ज़्यादा पसंद किया गया था। फिल्म के प्रोडक्शन वैल्यूज़ बेहतरीन थे, फिल्म के गाने बेहतरीन थे। फिल्म एक कंप्लीट एक चार्टबस्टर फिल्म के तौर पे उभर के सामने हुई थी। एंड फिल्म का जो म्यूज़िक था जिसको प्रीतम ने दिया था वो एक ग्रेट म्यूज़िक के तौर पे आज के डेट में देखा जाता है। बट Yeh Jawaani Hai Deewani film although box office पे बहुत ज़्यादा गोल्ड स्ट्राइक की थी, उसके बावजूद ये फिल्म टीवी पे आज तक सिर्फ दो ही बार आई है। इनफैक्ट 2013 में थिएट्रिकल रिलीज़ के बाद ये फिल्म चार साल तक इसका टीवी प्रीमियर नहीं हुआ था। उसके बाद इसका टीवी प्रीमियर कलर्स सिनेप्लेक्स में एक बार हुआ, उसके बाद फिर इसका टीवी प्रीमियर डेढ़ साल तक नहीं हुआ था, उसके बाद कलर्स सिनेप्लेक्स पे इसका प्रीमियर दोबारा हुआ एंड उसके बाद से लेकर के अभी तक Yeh Jawaani Hai Deewani film TV पे नहीं आती है। क्या वजह है कि Yeh Jawaani Hai Deewani फिल्म का टीवी प्रीमियर को लेकर के इतने प्रॉब्लम्स हो रहे हैं, इस बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो जैसा हम सब जानते हैं कि जिन लोगों ने भी Yeh Jawaani Hai Deewani देखी होगी उनको पता है कि फिल्म का जो फर्स्ट हाफ है वो इसी चीज़ पे सेंटर्ड है कि रणबीर कपूर एंड रणबीर कपूर का जो फ्रेंड सर्कल है वो मनाली जाता है एक ट्रैक के लिए। बट वो जो शूटिंग हुई है वो मनाली में नहीं हुई है, वो सारे शूटिंग जो सीन्स हुए हैं वो गुलमार्ग जम्मू एंड कश्मीर में हुए हैं। एंड उस टाइम जम्मू एंड कश्मीर के चीफ मिनिस्टर उमर अब्दुल्ला ने फिल्म के मेकर्स धर्मा प्रोडक्शंस को रिक्वेस्ट किया था कि वो फिल्म में जो क्रेडिट्स हैं, जो थैंक यू क्रेडिट्स हैं, उसमें जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट का थैंक यू करें, क्योंकि वो फिल्म उन्होंने शूट पूरी ही गुलमार्ग में की है। बट धर्मा प्रोडक्शंस ने फिल्म के एंड क्रेडिट्स में थैंक यू लिखा था हिमाचल प्रदेश को, क्योंकि फिल्म बेस्ड है मनाली में। एंड इस चीज़ को लेकर के धर्मा प्रोडक्शंस और जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट के बीच में बहुत ज़्यादा खींचातानी हो गई। बाद में जम्मू एंड कश्मीर की गवर्नमेंट जी के हाई कोर्ट भी गई और वहाँ पे उन्होंने धर्मा प्रोडक्शंस को एक्यूज़ किया कि ऑल्दो मेकर्स ने शूटिंग गुलमार्ग में की है, फिल्म में क्रेडिट गुलमार्ग को नहीं दिया गया है, फिल्म में क्रेडिट मनाली को दिया गया है और government of Jammu and Kashmir को थैंक यू भी नहीं लिखा गया है। इस चीज़ को लेकर के जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट ने धर्मा प्रोडक्शंस और करण जौहर को कोर्ट में घसीटा और उसके बाद इसको लेकर के एक डेढ़ साल तक केस चलता रहा। साथ ही साथ फिल्म में एक और सीन था जिसमें रूह अफ़ज़ा को लेकर के कुछ टिप्पणियां की गई थी। रूह अफ़ज़ा एक फेमस ड्रिंक है इंडिया का जो समर महीने में कंज्यूम किया जाता है एंड रूह अफ़ज़ा के मेकर्स जो हैं उनका नाम है हमदर्द, उन्होंने भी धर्म प्रोडक्शंस और करण जौहर को बॉम्बे हाई कोर्ट घसीटा था बिकॉज उनको ऐसा लगा था कि रूह अफ़ज़ा को एक गलत लाइट में प्रेजेंट किया गया है उस फिल्म में एंड रूह अफ़ज़ा के मेकर्स को कोई भी थैंक यू या कोई भी अपॉलोजी नहीं लिखी है धर्मा प्रोडक्शन वालों ने, ये बताते हुए कि वो एक सटायर है या क्या है। इसको लेकर के हमदर्द जो धम रूह अफ़ज़ा के मेकर्स हैं वो और जम्मू एंड कश्मीरी गवर्नमेंट दोनों ने धर्मा प्रोडक्शंस को जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट और मुंबई हाई कोर्ट में घसीटा और वहाँ पे दोनों में के बीच में कम से कम डेढ़ साल तक कोर्ट केस चला। बाद में धर्मा प्रोडक्शंस ने रूह अफ़ज़ा वाले जो सीन्स थे वो फिल्म से डिलीट कर दिए। उनके टेलीविजन प्रीमियर के पहले रूह अफ़ज़ा को लेकर जो सीन्स थे वो डिलीट कर दिए गए थे। तो रूह अफ़ज़ा के साथ तो समझौता हो गया था, बट जेके गवर्नमेंट के साथ धर्मा प्रोडक्शंस किसी भी वे में कॉम्प्रोमाइज़ करने को तैयार नहीं थी, क्योंकि मेकर्स का ये कहना था कि फिल्म में ये दिखाया गया है कि ट्रैकिंग मनाली में होती है इसलिए उसको मनाली ही कोट करके दिखाया गया है and government of Jammu Kashmir का थैंक यू करना ना करना ये धर्मा के हित में है। ये चीज़ें धर्मा प्रोडक्शंस ने की, बट जेके गवर्नमेंट मानने को तैयार नहीं थी। बाद में पाँच साल तक ये फिल्म रिलीज़ नहीं हो पाई बिकॉज हाई कोर्ट का स्टे ऑर्डर लगा था। ये फिल्म 2017 में एक बार कर्नल सिनेप्लेक्स में आई और उसके बाद दोबारा जम्मू एंड कश्मीर गवर्नमेंट ने फिल्म के मेकर्स को कोर्ट में घसीटा, ये कहते हुए कि फिल्म में थैंक यू क्रेडिट्स में जम्मू एंड कश्मीर गवर्नमेंट को थैंक यू नहीं दिया गया है, ऑल्दो उन्होंने सेफ्टी और सारे प्रिकॉशंस दिए थे टीम के मेकर्स को ताकि वो फिल्म की शूटिंग कर सकें। उसके बाद फिल्म का दोबारा एक बार प्रीमियर हुआ, लेकिन ये केस आज तक कोर्ट में चल रहा है और इसका कोई भी फैसला अभी तक नहीं आ पाया है। एंड Yeh Jawaani Hai Deewani फिल्म ऑल्दो BLOCKBUSTER है, बट टीवी पर रिलीज़ अभी तक नहीं हो पाई है।